Hello friends, welcome to our channel Indian comics universe. तो आज की कॉमिक्स है AAKHIRI SERIES का फिफ्थ पार्ट ADRISHYA SHADYANTRA। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। इससे पहले आपने पढ़ा आखिरी श्रृंखला के पूर्व प्रकाशित क्रमश भागों में आखिरी रक्षक, परकालों की धरती, ब्रह्मांड योद्धा और विश्व रक्षक में आपने अब तक आपने पढ़ा। ट्रांसफ्यूजन के कारण पृथ्वी के समस्त प्राणी हो गए रातों रात गायब और पृथ्वी पर रह गए सिर्फ दो आखिरी रक्षक, वंडरमैन परमाणु और सुपर कमांडो ध्रुव। दोनों ही रक्षक आंशिक स्मृति ह्रास के शिकार हैं, जिस कारण उन्हें वह घटना याद नहीं जिसके लिए उन्हें ग्रह का स्वरूप बदल दिया और साथ ही परमाणु की शक्तियों की बहुगुणित कर दी गई। एक और जहां धरती पर अलग-अलग ग्रहों के प्राणियों, सभ्यताओं और सैन्य शक्तियों का आगमन शुरू हो चुका था, वहीं पृथ्वी पर भी ब्रह्मांड के विभिन्न ग्रहों पर पहुंच रहे, जहां की विभीषणाओं से उनकी रक्षा करने की कटिबद्ध हैं ब्रह्मांड रक्षक। परमाणु और ध्रुव को कारा के रूप में मिलती है एक रहस्यमयी मददगार और उनका सामना होता है ब्रह्मांड की सबसे खतरनाक कॉम्बैट फोर्स से, जिसमें उनकी रक्षा करने पहुंचता है विश्व रक्षक nagraj. अब nagraj का आगमन सभी घटनाओं के समीकरण बदलने वाला है, क्योंकि nagraj जानता है कि किसने रचा है ये ADRISHYA SHADYANTRA। तो चलिए शुरू करते हैं गाइस इस comic को। हैयाहू हल्लाहू। एक बार पता चल जाए कि किस कमबख्त की वजह से हम इस मनुष्य ग्रह पर पहुंच गए हैं, भेड़िया देवता की कसम गदा मारकर उसका सिर तोड़ दूंगा। फिलहाल अपना सिर बचाने की फिक्र करो, इनके सामने हमारी विसात चींटी जितनी है। हाथी कितना भी बड़ा क्यों ना हो, अगर चींटी उसके सूंड में घुस जाए तो उसकी जान भी ले सकती है। और मैं और मैं तो पूंछ और गदाधारी चींटी हूं। भेड़िया देवता की गदा इस हाथी का मस्तक फोड़ेगी। इसे तो खरोच भी नहीं आई। एक ही तरीका है, हर जगह नहीं चलता, कुछ नया ट्राई करो। मैं पुराने तरीके में विश्वास रखता हूं। और भेड़िए ने अपनी पूंछ से उसको चारों तरफ से लपेट लिया। अब मेरी बारी। इन चट्टानों से भला इसका क्या बिगड़ेगा। आदि मानव डायनासोर के अनुपात में बड़े हैं। ये चट्टानें इन्हें चोट पहुंचाने के लिए नहीं, नहीं है। इस ग्रह की संरचना पृथ्वी के बिल्कुल विपरीत है और अपने आरंभिक चरण में है। यहाँ हवा खनिज से युक्त है और पृथ्वी ठोस ऑक्सीजन की है। ऑक्सीजन उष्मा की अच्छी संवाहक होती है। विशुद्ध ऑक्सीजन की बनी ये चट्टानें मेरी ज्वाला शक्ति से मिलकर पंप की तरह इन पर फटेगी। मैं शर्त लगाकर कह सकती हूँ कि इस, इन आदि मानवों ने अभी तक आग की खोज नहीं की होगी। तुम्हारी युक्ति तो कमाल की थी शक्ति। इन दानवों ने तो सचमुच घुटने टेक दिए। हाँ, और अब इन्हें ये बात समझनी होगी कि हम इनके शत्रु नहीं हैं और ना ही इनकी जान लेने का हमारा कोई इरादा है। इनके प्राण बचाने के लिए शायद ये तुम्हारा कृतज्ञ ज्ञापन कर रहे हैं। उम्मीद है अब हम दोनों और वे सभी पृथ्वीवासी इन्हें हमने स, हमने घाटी में छुपाया था, सुरक्षित हैं। अब हमें ये विचार करना चाहिए कि हम इस विचित्र ग्रह से पृथ्वीवासियों को वापस पृथ्वी पर कैसे पहुंचाएं। उफ, कि अचानक इन्हें क्या हो गया? ये फिर से कैसे भड़क गए? कुछ तो गड़बड़ है भेड़िया। इनके चेहरे, इनकी आंखें देखो, ऐसी पथराई हुई हैं जैसे ये अपने आप में, में ना होकर किसी के सम्मोहन में हो। उफ, इनके सिरों के ऊपर ये विचित्र सी काली धुंध पहले तो नहीं थी। अब ये तो आंख देखकर भी नहीं डर रहे और ना ही इन्हें इनके शरीर पर लगने वाले घावों का एहसास हो रहा है। तड़ा। तभी आदि मानवों के पैरों के तले भेड़िया और शक्ति कुचले जाने वाले थे। इधर दिल्ली में प्रेजेंट डे और कुछ कह पाने से पहले ही ध्रुव यहाँ से ट्रांसफ्यूजन हो गया। उसी दौरान मेरे ऑपरेशन ऑपरेट पर पड़ने वाले असहनीय दबाव से जूझते हुए मेरे मस्तिष्क में गुजरे समय के दृश्य कौंधे और मुझे ब्रह्मकर्ण से जुड़ी तमाम बातें और यहाँ इसरिक में हुए विस्फोट की घटना याद आ गई। अब तुम बताओ कि तुम अचानक यहाँ कैसे आ गए और मेरे और ध्रुव के अलावा सारी दुनिया ट्रांसफ्यूजन का शिकार हो गई, पर तुम कैसे बच गए? गलत परमाणु। तुम्हारे और ध्रुव के अलावा मैं इकलौता व्यक्ति नहीं था जो ट्रांसफ्यूजन से बचा था। व्हाट? और कौन बचा? प्रोफेसर इवरित विकराल। आज सुबह जब मैं प्रतिदिन की तरह योग ध्यान में लीन था, ओह, कोई मुझसे मानसिक संपर्क साधने की कोशिश कर रहा है, पर कैसे? मैं अपने मा, मानसिक ऊर्जा क्षेत्र के चारों ओर इच्छाधारी शक्ति का सुरक्षा कवच तैयार किया है, जिससे आसानी से भेद कर कोई भी मुझसे मानसिक संपर्क नहीं साध सकता। ऐसा करना आवश्यक है ताकि कारणवर्षी सी थ्रू या जुलू जैसे खलनायक मेरी मानसिक व इच्छाधारी शक्तियों को दोबारा गलत प्रयोग करने की चेष्टा न कर सकें। ब्रह्मांड के सर्वशक्तिमान मानव की मा, मानसिक सुरक्षा सीमा को भेदने के पीछे मेरी मंशा कृतिक नहीं है nagraj. प्रोफेसर इवरित विकराल, परमाणु और ध्रुव के साथ ब्रह्मकर्ण की शक्तियों का प्रयोग आप ही कर रहे थे और मैंने उसी ब्रह्मकर्ण की एक ऐसी अद्भुत क्षमता ढूंढ निकाली है जिसकी बदौलत मैं तुम्हारी मानसिक सुरक्षा सीमा भेद कर तुमसे संपर्क स्थापित करने में सक्षम हूं।
क्योंकि ब्रह्मांड के सबसे शक्तिशाली इंसान के रूप में इस खोज द्वारा मानव जाति का उत्थान करना तुम्हारा दायित्व है। ध्रुव और परमाणु अपना दायित्व निभा रहे हैं, जिसके परिणाम स्वरूप देश उन्नति और विकास में विश्व में अग्रणी बन चुका है। अब तुम्हारी बारी है अपनी भूमिका अदा करने की। यदि बात मानव जाति और देश के विकास से जुड़ी है तो nagraj कभी पीछे नहीं हटेगा। बताइए प्रोफेसर, आप मुझसे क्या चाहते हैं? जो मुझे चाहिए उसके लिए तुम्हें महानगर से दिल्ली आना होगा, साटे की मेरी प्रयोगशाला में। अमेजिंग प्रोफेसर, संचार क्रांति में इतना बड़ा और महान कदम होगा। आपकी ये खोज, इसका अंदाजा भी नहीं लगाया जा सकता। लेकिन लेकिन क्या nagraj? मानव विकास के नाम पर की गई हर खोज कहीं ना कहीं मानव और प्रकृति के क्षय का कारण भी बनती है। आणविक शक्ति का इसका सबसे बड़ा प्रमाण है, जो शक्ति संपूर्ण मानव जाति के उद्धार और समांतर विकास की कुंजी सिद्ध हो सकती थी, उस पर हिरोशिमा और नागासाकी रूपी अमिट कलंक लगा हुआ है। आने वाले समय में इसका विध्वंसक प्रयोग तृतीय विश्व युद्ध की पृष्ठभूमि का शिलाधार बने तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। आपकी ये खोज तो परमाणु शक्ति से भी सौ हाथ आगे है। यदि ये गलत हाथों में पड़ी तो मानव जाति और पृथ्वी ही क्या पूरे ब्रह्मांड पे बनाएगी। निश्चित रहो nagraj, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि इस शक्ति का प्रयोग केवल अग्रणी ही कर सकते हैं। अग्रणी यानी मानवता के रक्षक, ब्रह्मांड रक्षक। जरा सोचो nagraj, तुम्हारे लिए अपनी तमाम सुपर पावर्स के बावजूद भी ये संभव नहीं कि तुम प्रत्येक घटना स्थल पर ठीक उसी समय पहुँच सको जब अपराध घटित हो रहा हो। यदि ऐसा हो जाए तो अपराधियों का अपराध करने की करने का अवसर ही नहीं मिलेगा। ब्रह्मकर्ण ऊर्जा तुम्हें जो शक्तियाँ देगी वे असीमित हैं। इससे तुम्हें विश्व के किसी भी कोने में घटित होने वाले अपराध की तरंगे मानसिक संकेत रूप से प्राप्त हो जाएँगी। कुछ वैसे ही जैसे तुम्हारे जासूस सर्प तुम्हें मानसिक संकेत भेजते हैं। फिर तुम ब्रह्मकर्ण ऊर्जा की शक्ति से ट्रांसमिशन के ज़रिए पलक झपकते ही अपराध स्थल पर पहुंचकर उसे घटित होने से रोक सकते हो। हम्म पर यह संभव कैसे है? इस कंटेनर में भरी विशुद्ध ब्रह्मकर्ण ऊर्जा द्वारा, जिससे ध्रुव और परमाणु कोलाइडर मशीन से एक्सेट्रेट करते हैं, जो हमारे पावर कन्वर्जन प्लांट में जाती है। पिछले एक साल से मैं इस ऊर्जा पर शोध कार्य कर रहा हूँ। उसी दौरान मुझे पता चला कि इस ऊर्जा में ट्रांसमिशन की अद्भुत और असीम शक्ति है, जो कि किसी भी जीवित प्राणी को एक निर्धारित स्थान पर दूसरे निर्धारित स्थान पर ट्रांसमिशन कर सकती है। यह तो समझ में आ गया, पर विश्व में घटित होने वाले किसी भी अपराध की सूचना ये हम तक कैसे देगी? मैं उसी पॉइंट पर आ रहा था। ब्रह्मकण या गॉड पार्टिकल ब्रह्मांड की सृजन शक्ति का सबसे सूक्ष्म रूप है, जिससे संपूर्ण ब्रह्मांड की उत्पत्ति हुई है। यह ब्रह्मांड की संरचना और विकास का मूलाधार है।
ब्रह्मकर्ण से क्षरित ये ऊर्जा जीवन की उत्पत्ति और उससे जुड़े किसी भी भाव का संप्रेषण प्रोटोकॉल के रूप में करती है। आप कहना चाहते हैं कि ये ऊर्जा मनोभाव या इमोशंस से रिटमाइल्स होती है? सही समझे nagraj, इस बात को प्रमाणित करने के लिए जरा इस कंटेनर पर अपने हाथ में पकड़ो। अब अपने मन में अच्छे विचार लाओ, ऐसे विचार जो तुम्हें सदैव खुशी देते हैं। तुम पर जब प्रश्न कब होते हो? जब मैं बच्चों के साथ होता हूँ। उनके निश्चल और निष्कपट स्नेह से बढ़कर खुशी मुझे और किसी चीज से नहीं मिलती। कंटेनर से निकलती ऊर्जा किरणें इंद्रधनुष प्रकाश छोड़ रही हैं और ये प्रकाश मन को बेहद सुकून पहुंचा रहा है। ब्रह्मकर्ण ऊर्जा तुम्हारे शरीर के ऑपरेशन ऑपरेट से तुम्हारे इमोशन पर इंटरसेप्ट कर तुम्हारे मनोभाव के अनुकूल ही बिहेव कर रही है। और किसी ऐसी चीज के बारे में सोचो जो तुम्हें बेहद क्रोधित करती हो, अपराध और आतंकवाद। ओह, ब्रह्मकर्ण ऊर्जा तीव्र लाल किरणें छोड़ रही है। हर मनोभाव या इमोशन एक खास किस्म की तरंगे छोड़ता है। इसमें अपराध की तरंगे सबसे तीव्र और तीखी होती हैं। जिस लेवल का अपराध होगा उसी लेवल की तरंगे अपराधी के ऑपरेशन ऑपरेट से संप्रेषित होंगी। यदि इसका विस्तार पूरी दुनिया में हो जाए तो यह हमारे दायरे में आने वाले प्रत्येक मनुष्य के मनोभाव का विश्लेषण करके आपराधिक घटनाओं का संकेत ब्रह्मांड के रक्षकों तक पहुंचाएगी। इस कार्य के लिए मैंने ये रिसेप्टर डिवाइस तैयार की है जो कि ब्रह्मांड रक्षक अपनी कलाई पर बांधेंगे। ये रिस्पेक्टर डिवाइस ब्रह्मकर्ण ऊर्जा से आने वाले सिग्नल को सोख कर ब्रह्म ब्रह्मांड रक्षकों को आगाह करेगी। तभी मैं ऐसी, ऐसी सिर्फ दो ही डिवाइस तैयार कर पाया हूं। आपकी ये खोज तो वाकई मानवता के लिए एक बड़ा कदम साबित हो सकती है प्रोफेसर, पर इसमें आप मुझसे क्या योगदान चाहते हैं? ब्रह्मकर्ण ऊर्जा शरण के लिए सदैव ब्रह्म ऊर्जा पर निर्भर रहता है। जैसे परमाणु की आणविक ऊर्जा के रिएक्शन से ब्रह्म कण ऊर्जा का धारण होता, क्षरण होता है। मेरी सीमित मानसिक शक्तियां के बल पर मैं इस ऊर्जा को इतना ही चार्ज कर पाया कि तुमसे मानसिक संपर्क स्थापित कर सकूं, परंतु तुम्हारी मानसिक शक्तियों की कोई सीमा ही नहीं है nagraj. तुम्हारी मानसिक शक्तियां इस ऊर्जा को चार्ज देंगी, जिसके दौरान मैं इन पर अपना शोध कार्य ताकि मैं अपना आविष्कार पूरा कर सकूं। हम्म, समझ गया प्रोफेसर, मैं ट्राई करता हूं। उससे पहले ये रिसेप्टर डिवाइस पहन लो। इससे ऊर्जा फैलते ही आसपास की यदि कोई आपराधिक मनोभाव का इंसान होगा तो उसके संकेत डिवाइस फौरन तुम तक पहुंचा देगा। मैं अपनी मानसिक ऊर्जा इस कंटेनर पर छोड़ रहा हूं। ये काम कर रहा है nagraj, देखो देखो, ब्रह्मकर्ण ऊर्जा फैल रही है। मैं अपना प्रयोग शुरू करता हूं।
ये चारों ओर तीव्र लाल रंग की ऊर्जा क्यों फैल रही है प्रोफेसर? ओ माय गॉड, ब्रह्मकर्ण ऊर्जा तुम्हारी जितनी शक्तिशाली तो नहीं, पर किसी आपराधिक प्रकृति वाले सुपर ह्यूमन के संकेत ग्रहण कर रही है। ज़रूर ज़रूर ही वह सुपर दोष ह्यूमन खुद को इस ऊर्जा से जोड़ने की कोशिश कर रहा है, तभी तो ऊर्जा लाल रंग की संप्रेषित कर रही है। पर यह कैसे संभव है? इस कमरे में तो सिर्फ़ हम दोनों ही हैं। ये संकेत हम दोनों के पास से नहीं आ रहे हैं। प्रोफेसर, इस कमरे में हमारे अलावा कोई और भी है। अब और छुपने की ज़रूरत नहीं है मुझे, सामने आना पड़ेगा। सी थ्रू तुझे क्या लगा? मैं तेरी ज़िंदगी से हमेशा के लिए गायब हो गया? हा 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 हा, भूत बनकर तेरे पीछे लगा हूँ मैं। ये क्या बला है? ये एक लालची साइंटिस्ट था प्रोफेसर, जो मेरी इच्छाधारी शक्ति से चुराने के चक्कर में अपना शरीर गंवा चुका है। अब इच्छाधारी की शक्ति की ज़रूरत किसे है? ब्रह्मकर्ण ऊर्जा के रूप में मेरे हाथ ऐसा खजाना लगा है, जिसके सामने इच्छाधारी शक्ति चिल्लर के समान है। नहीं, ये शक्ति गलत हाथों में नहीं पड़ने दूँगा मैं। तू कहाँ चला भाई? तेरी तो बड़ी ज़रूरत है मुझे। तुझे सिर्फ़ मेरी ज़रूरत है सीथरू। वह भी चंद मिनटों के लिए, जब तक मैं तुझे दोबारा इस दुनिया से गायब ना कर दूँ। मेरी जरूरतें बड़े अच्छे से जानता है तू, nagraj, पर तू एक बात नहीं जानता। वह यह कि ये बार इवृत विकराल के लिए नहीं, तेरे लिए था। मुझे पता था कि अगर मैं इस पर वार करूँगा तो तू त्याग और बलिदान की प्रतिमूर्ति बनकर बीच में ज़रूर आएगा और मेरा वार खुद ही खा लेगा। मुझ पर एक टुच्चा सा वार कर, कौन सा बड़ा तीर मार लिया तूने? तीर तो मैंने मार ही लिया nagraj. अब इस एक तीर से दो शिकार करने का वक्त है। ओह, ये क्या हो रहा है? मेरी मानसिक ऊर्जा मेरी नियंत्रण से बाहर हो रही है। मैंने तुझ पर जो वार किया था, वह ब्रह्मकर्ण ऊर्जा का ही वार था। ये ऊर्जा किसी भी अन्य ऊर्जा से चार्ज ले भी सकती है और उसे चार्ज कर भी सकती है। मैंने इससे तेरी मानसिक ऊर्जा चार्ज कर दी है। तू जानता ही है, nagraj की ऊर्जा का बहाव सदैव अधिक से कम की ओर होता है। तेरे मस्तिष्क के मुकाबले इस कंटेनर में ऊर्जा की मात्रा कम है। अभी तक तू अपनी मानसिक ऊर्जा के बहाव को कंट्रोल कर रहा था, पर इस बार के बाद तेरी मानसिक ऊर्जा बाँध तोड़कर इस कंटेनर में समाती जाएगी और ब्रह्मकर्ण ऊर्जा को बहुगुणित करेगी और ये ऊर्जा सोकर मैं ब्रह्मांड का खुदा बन जाऊँगा। उफ, सीतरू सही कह रहा है, मैं अपनी मानसिक ऊर्जा का बहाव नियंत्रित नहीं कर पा रहा हूँ। मुझे इमरजेंसी अलार्म दबाकर सिक्योरिटी को बुलाना होगा। जब nagraj मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता तो भला तेरी सिक्योरिटी मेरा क्या बिगाड़ लेगी? वैसे मैंने यूँ ही नहीं कहा था कि मुझे तेरी ज़रूरत है। आखिर तेरी बदौलत ही तो मुझे ये नई नई शक्तियाँ मिल रही हैं। मेरी बदौलत?
nagraj से हुई मेरी पिछली मुठभेड़ में उस कमीने ने त्रिशुक की वजह से मेरी इच्छाधारी रूप ऐसे विखंडित हुआ कि मुझे लगा कि अनंत काल तक इस दुनिया में मैं विखंडित कणों के रूप में ही तैरता रहूँगा, और शायद ऐसा ही होता अगर वाईफाई फ्रीक्वेंसी और विद्युत ऊर्जा के रूप में मुझे तेरी खोजी ब्रह्मकर्ण ऊर्जा का सहारा न मिलता। विखंडित कणों के रूप में बहते हुए मैं कब दिल्ली तक पहुँच गया मुझे खुद नहीं पता। शायद मेरी किस्मत मुझे यहाँ ले आई थी। ओह, ये कैसी ऊर्जा है जो मेरे विखंडित कणों की संरचना को दोबारा जोड़ रही है? वाह, अद्भुत! ऐसी कमाल की ऊर्जा शक्ति तो मैंने ज़िंदगी में नहीं देखी। इसे सोखने के बाद मुझे इच्छाधारी शक्ति की ज़रूरत ही नहीं रह जाएगी। मुझे इस शक्ति को स्रोत तलाशना होगा। मुझे नवजीवन देने वाली ऊर्जा का स्रोत तलाशते हुए मैं इतरिक तक पहुँच गया, जहाँ ध्रुव और परमाणु तेरे साथ मिलकर इस ऊर्जा का क्षरण कर रहे थे। इससे पहले दो बार अत्यधिक ऊर्जा एक साथ सोखने के लालच में मैं अपना शरीर गवा चुका था। इस बार ये मैं छाछ में फूक फूक कर और छक कर पीने के मूड में था। कोलाइडर से निकलती वे विशुद्ध ऊर्जा, वाईफाई फ्रीक्वेंसी और विद्युत ऊर्जा से भी हज़ारों गुना अधिक पोषक थी। वह ऊर्जा मुझे ब्रह्मांड का सर्वशक्तिमान इंसान या और भी कुछ बना सकती थी। एक साल तक मैं हर हफ़्ते ध्रुव और परमाणु द्वारा कोलाइडर मशीन से शरित विशुद्ध भ्रमकण ऊर्जा सोखता रहा। ये ऊर्जा न मैं सिर्फ़ मेरे इच्छाधारी रूप में दोबारा गठित कर रही थी, बल्कि मुझे ऐसी ऐसी शक्तियाँ प्रदान कर रही थी जिसकी मैंने कल्पना भी नहीं गई थी। कुल मिलाकर मेरी पाँचों उंगलियाँ घी में थी और सर कढ़ाई में। तब पहुँच गया था जब तूने nagraj को यहाँ नहीं बुला लिया। इसकी इच्छाधारी शक्ति युक्त मानसिक ऊर्जा ने ब्रह्मकण की ऊर्जा शक्ति को सत्तर हज़ारों नहीं लाखों गुना बढ़ा दिया। अब इस नई इच्छाधारी शक्ति मिश्रित ब्रह्मकण ऊर्जा का सेवन मुझे इस पूरे ब्रह्मांड को भगव, का भगवान बना देगा। बस प्रॉब्लम एक ही है, मैं इस पारदर्शी रूप में अगर ये ऊर्जा सोकूंगा तो फिर से फट जाऊँगा। इसे सोखने के लिए मुझे एक शरीर चाहिए और वह शरीर तेरा होगा। इस nagraj का शरीर सूट नहीं करता मुझे। उफ, सी थ्रू प्रोफेसर इवृत विकराल के शरीर पे कब्जा कर रहा है और मेरे इस मानसिक ऊर्जा क्षणक ने मुझे इस कदर बेबस कर रखा है कि मैं उन्हें बचाने के लिए हिल भी नहीं पा रहा। हा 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 हा, आखिरकार अब होगा सी थ्रू की वापसी। बस nagraj, तेरी तड़प कुछ ही देर की है। इस ऊर्जा का सेवन करते ही मैं पहला काम तुझे इस तड़प और तेरी ज़िंदगी से आज़ादी दिलाने का करूँगा। उफ, रुक जा सीथरू, तेरी गलती इस बार पूरे ब्रह्मांड को भारी पड़ेगी। तू अपनी चिंता कर, ब्रह्मांड को तो मेरे रूप में ब्रांड न्यू भगवान मिलने वाला है। सी थ्रू की नई शक्ति ने वाकई मुझे मुझे भी बेबस कर दिया। सी थ्रू जो कह रहा था वह शायद सही भी हो जाता।
अगर बीच में वह लड़की ना आ जाती, ये सिक्योरिटी अलार्म क्यों बजा प्रोफेसर? प्रोफेसर, ओह, आपके चेहरे को क्या हुआ? nagraj, यहाँ और इस अवस्था में? बिना सोचे समझे वह सी थ्रू का मुकाबला करने टूट पड़ी। यह शायद ही यह विधि का सोचा समझा विधान था। नहीं, तुम प्रोफेसर नहीं, कोई बहरूपिया हो। पता नहीं तुम भीतर कैसे आए, लेकिन यहाँ से ज़िंदा बाहर नहीं जाओगे। नादान लड़की, अपने भगवान की अवहेलना नहीं करते। मैं नहीं जानता कि उस लड़की की पॉकेट से क्या चीज़ निकलकर मेरी मानसिक ऊर्जा और ब्रह्मकंड ऊर्जा के बहाव के बीच आई। उसके बाद ही वह भीषण विस्फोट हुआ। फिर क्या हुआ? कुछ देर के लिए कुछ भी समझ पाना मुश्किल था। उस धमाके से मेरा मानसिक ऊर्जा क्षरण थम गया था। यह तो कमाल हो गया। ऊपर वाला छप्पर फाड़ कर देता था, ये तो सुना था, पर यह नहीं पता था कि आसमान फाड़ कर भी देता है। असीम शक्ति, मैं भगवान हूँ, इस ब्रह्मांड का मैं भगवान हूँ। ब्रह्मकर्ण ऊर्जा सोखकर सी थ्रू अपने आपे से बाहर हो गया था। मैं खुद भी नहीं जानता कि इस ऊर्जा की शक्ति से वे क्या और कब क्या विनाश मचा सकता था। कहीं ये वाकई अपने पागलपन में पूरी पृथ्वी को ही तबाह ना कर दे। तो गाइस, कहते ये कॉमिक्स, इसका अगला पार्ट पढ़ेंगे हम ब्रह्मांड विखंडन में। तो गाइस, अगर ये कॉमिक्स आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, और हाँ, बेल आइकन के प्रेस को घंटे को आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपको आने वाली कॉमिक्स का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए मिलते हैं इसके अगले नेक्स्ट पार्ट में, ब्रह्मांड विखंडन में।